हेलो दोस्तों दोस्तों इससे पहले वाले वीडियो में ऑलरेडी हम लोग साइंस का टेस्ट नंबर वन कर चुके हैं। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग देखेंगे साइंस टेस्ट टू को करेंगे। और दोस्तों इस टेस्ट को दीजिए, तीस क्वेश्चन है और तीस क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन बार बार एग्जाम में आते हैं और ये तीस क्वेश्चन में आप देखिए आपके कितने मार्क्स आते हैं। दोस्तों एक एक क्वेश्चन को हम रीड करेंगे, कुछ देर रुकेंगे, आप आंसर बताइएगा, फिर आप अपना कैलकुलेट कर लीजिएगा तीस क्वेश्चन में आप कितना सॉल्व किए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और पहला प्रश्न है, परमाणु बम का सिद्धांत आधारित है। ऑप्शन ए नाभिकीय संलयन पर, ऑप्शन बी नाभिकीय विखंडन पर, ऑप्शन सी उपरोक्त दोनों पर, ऑप्शन डी उपरोक्त किसी पर नहीं। तो सही आंसर होगा ऑप्शन बी नाभिकीय विखंडन पर। तो दोस्तों परमाणु बम का जो सिद्धांत आधारित होता है वो नाभिकीय विखंडन पर आधारित होता है, जबकि सूर्य का जो ऊर्जा होता है वह आधारित होता है किस पर? नाभिकीय संलयन पर। अगला क्वेश्चन है, तेज हवा वाली रात्रि में ओस नहीं बनती है क्योंकि ऑप्शन ए वाष्पीकरण की दर तेज होती है, बी ऑप्शन हवा में नमी कमी कमी होती है, सी ऑप्शन तापमान ऊंचा रहता है, ऑप्शन डी आकाश साफ नहीं होता है। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए वाष्पीकरण की दर तेज हो जाती है। तो दोस्तों जब हवा तेज बहता है तो वाष्पीकरण का जो दर होता है वो तेज होता है। आप देखे होंगे ठंडा के दिनों में कपड़ा जो है जल्दी नहीं सूखता है, बट अगर हवा तेज बहता है तो कपड़ा क्या होता है, जल्दी सूख जाता है। तो तेज हवा से क्या होता है, वाष्पीकरण तेज होने लगता है। अगला प्रश्न है, भारी मशीनों में स्नेहक के रूप में निम्नलिखित किस वस्तु का इस्तेमाल किया जाता है? Option A bauxite, option B graphite, option C phosphorus, option D sulphur. तो सही आंसर होगा ऑप्शन बी ग्रेफाइट। तो भारी मशीनों में जो स्नेहक के रूप में, लुब्रिकेंट के रूप में हम लोग किसका इस्तेमाल करते हैं, ग्रेफाइट का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि ये दोस्तों ये चिकना होता है और जिस तरह ग्रीस हम लोग इस्तेमाल करते हैं उसी तरह ग्रेफाइट का भी हम लोग इस्तेमाल करते हैं स्नेहक के रूप में। अगला प्रश्न है, स्पंज क्या होता है? ऑप्शन ए कवक, ऑप्शन बी पादप, ऑप्शन सी जीवाश्म, ऑप्शन डी जीव। तो सही आंसर होगा ऑप्शन डी स्पंज जो होते हैं क्या होते हैं, जीव होते हैं। अगला प्रश्न है, एक बीकर चार डिग्री सेल्सियस पर पूर्णतः जल से भरा हुआ है, जल ऊपर से होकर बहने लगेगा यदि इसे ऑप्शन ए चार डिग्री से ऊपर गर्म किया जाए, बी चार डिग्री से नीचे ठंडा किया जाए, सी ए और बी दोनों, डी इनमें से कोई नहीं।
तो देखिए ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और बहुत ही डिफरेंट क्वेश्चन है। देखिए चार डिग्री सेल्सियस पे अगर हम ध्यान देंगे तो चार डिग्री सेल्सियस पे पानी का जो डेंसिटी होता है, डेंसिटी वो मैक्सिमम होता है, जबकि वॉल्यूम जो होता है, आयतन जो होता है वो सबसे कम होता है। तो आयतन बढ़ेगा तभी तो ये पानी गिरेगा, तो आयतन को बढ़ाना है तो चार डिग्री पे आयतन क्या है, कम है, तो चार डिग्री के ऊपर क्या होता है, डेंसिटी कम होने लगता है। चार डिग्री के ऊपर अगर बात करेंगे, चार डिग्री प्लस बात करेंगे तो डेंसिटी क्या हो जाएगा, कम होने लगता है, क्योंकि चार डिग्री पे सबसे अधिकतम डेंसिटी होता है पानी का। तो चार डिग्री के ऊपर करेंगे तो डेंसिटी क्या हो जाएगा, कम होने लगेगा, मतलब वॉल्यूम क्या होगा, बढ़ जाएगा, और वॉल्यूम बढ़ेगा तो पानी क्या होगा, गिरने लगेगा। तो ए ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, चार डिग्री से ऊपर गर्म किया जाए तो, ठीक है। और चार डिग्री से नीचे अगर आएंगे, चार डिग्री से अगर नीचे बात करेंगे तो डेंसिटी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, और डेंसिटी क्या होगा, कम हो जाएगा, ठीक है। चार डिग्री से कम आएंगे तब भी डेंसिटी कम हो रहा है, तो इस केस में फिर वॉल्यूम क्या होगा, बढ़ जाएगा। तो इस केस में भी क्या होगा, चार डिग्री से नीचे अगर ठंडा किया जाए तब भी आपका वॉल्यूम बढ़ जाएगा, और इस केस में क्या होगा, पानी गिरने लगेगा। तो दोनों ऑप्शन क्या होगा, सही हो जाएगा, that mean C option सही हो जाएगा, ठीक है। तो ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, याद रखना। चार डिग्री सेल्सियस पर जो वाटर का, पानी का जो डेंसिटी होता है वो मैक्सिमम होता है, उसके नीचे कम होगा और उसके ऊपर क्या होगा, बढ़ने लगेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भूमंडलीय तापन का मुख्य कारण किसका वृद्धि है? ऑप्शन ए नाइट्रोजन के ऑक्साइड, बी ऑप्शन सल्फर के oxide, option C carbon dioxide, option D carbon monoxide. तो सही आंसर होगा ऑप्शन सी कार्बन डाइऑक्साइड। भूमंडलीय तापन जो होता है, ग्लोबल वार्मिंग का जो फैक्टर होता है वो सबसे मेन कौन है, कार्बन डाइऑक्साइड। कार्बन डाइऑक्साइड की वजह से ही तापमान में वृद्धि होता है, और आप सुनते ही होंगे जी इतना साल पे एक डिग्री सेल्सियस बढ़ गया, और एक एक डिग्री सेल्सियस अगर बढ़ रहा है तो ये बहुत ही खतरनाक होता है वातावरण के लिए। अगला क्वेश्चन है, ध्वनि को आंखों के रूप में प्रयोग करने वाली प्राणी है। ऑप्शन ए सांप, बी कुत्ता, सी चमगादड़, डी बिल्ली। तो सही आंसर होगा ऑप्शन सी चमगादड़। तो दोस्तों चमगादड़ जो होता है अल्ट्रावायलेट रे, अल्ट्रावायलेट रे, ठीक है, अल्ट्रावायलेट रे का इस्तेमाल करके, ठीक है, चलती है। अगला प्रश्न है, एक ट्रांसफार्मर मुख्यतः बदलता है। ऑप्शन ए धारा को, ऑप्शन सी आवृत्ति को, ऑप्शन बी वोल्टेज को, ऑप्शन डी पावर को। सही आंसर होगा ऑप्शन ए धारा को। ट्रांसफार्मर किसको बदलता है, धारा को।
अगला क्वेश्चन है, आयनीकरण ऊर्जा के आवृत्ति रुझानों के आधार पर किस तत्व में सर्वाधिक आयनीकरण ऊर्जा होती है? Option A helium, B option bromine, option C chlorine, option D nitrogen. तो यहाँ पे क्वेश्चन कर रहा है आयनीकरण ऊर्जा, आयोनाइजेशन एनर्जी किसमें अधिक होता है? ठीक है, तो आयोनाइजेशन एनर्जी सबसे अधिक होता है हीलियम का। तो आयोनाइजेशन एनर्जी का मतलब हो गया, आयनीकरण ऊर्जा का मतलब हो गया किसी परमाणु में से एक इलेक्ट्रॉन निकालने में जो ऊर्जा लगता है। तो सबसे अधिक किसका होगा? हीलियम का, क्योंकि हीलियम इलेक्ट्रॉन नहीं देता है क्योंकि यह अस्थायी होता है। अगला क्वेश्चन है, मानव के कुल रक्त आयतन में प्लाज्मा का प्रतिशत लगभग कितना होता है? ऑप्शन है पैंतालीस, ऑप्शन बी पचास, ऑप्शन सी पचपन, ऑप्शन डी पैंसठ। तो सही आंसर होगा ऑप्शन सी पचपन परसेंट। तो मानव के कुल रक्त में जो प्लाज्मा का प्रतिशत होता है कितना होता है? पचपन परसेंट होता है। अगला क्वेश्चन है, जीवाणु ब्रैकेट बैक्टीरिया कौन सी बीमारी पैदा करने वाला जीव है? Option A malaria, option B AIDS, option C गलसुआ bracket mumps, option D यक्ष्मा ब्रैकेट तपेदिक। तो सही आंसर होगा ऑप्शन डी यक्ष्मा, जिसको तपेदिक भी बोलते हैं और अपने भाषा में इसको हम लोग टीबी बोलते हैं। तो जीवाणु से कौन सा बीमारी होता है? इनमें से टीबी होता है। अगला प्रश्न है, साबुन को जल में घोलने पर जल के पृष्ठ तनाव पर क्या प्रभाव पड़ता है? ऑप्शन ए बढ़ जाता है, ऑप्शन बी घट जाता है, सी ऑप्शन समाप्त हो जाता है, डी अप्रभावित रहता है। तो सही आंसर होगा ऑप्शन ए बढ़ जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस जीव का रक्त सफेद होता है? ऑप्शन ए छिपकली, ऑप्शन बी तिलचट्टा, ऑप्शन सी घरेलू खटमल, ऑप्शन डी मच्छर। सही आंसर होगा ऑप्शन बी तिलचट्टा का दोस्तों जो रक्त होता है वो सफेद होता है। अगला क्वेश्चन है, नाइट्रोजन स्थिरीकरण जीवाणु किस पौधों की जड़ के साथ संयोजन करते हैं? ऑप्शन ए दालें, ऑप्शन बी चावल, ऑप्शन सी गेहूं, ऑप्शन डी गन्ना। सही आंसर होगा ऑप्शन ए दालें। तो दालों के अंदर दोस्तों उनके जड़ में कुछ ऐसे जीवाणु होते हैं जो नाइट्रोजन को क्या करते हैं, ठीक है, पर्यावरण में से, वायुमंडल से लेकर उसको जड़ तक पहुंचाते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? ऑप्शन ए ऑक्सीटोसिन का हार्मोन, ऑप्शन बी एस्पार्टम का संश्लेषित मधुरक, ऑप्शन सी नियोप्रीन का विशिष्ट रबर, ऑप्शन डी रेयान का रूपांतरित स्टार्च। तो सही आंसर होगा ऑप्शन डी। डी जो है सही मिला नहीं है। ऑक्सीटोसिन एक तरह का हार्मोन होता है, सही है। एस्पार्टम एक तरह का संश्लेषित मधुरक होता है, सही है। नियोप्रीन एक तरह का विशिष्ट रबर होता है, सही है। और रेयन जो होता है दोस्तों रूपांतरित स्टार्च नहीं होता है, रेयन एक तरह का रेशा होता है और ये पहला मानव निर्मित रेशा भी है।
अगला प्रश्न है निम्नांकित अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ प्रोटीन नहीं है? ऑप्शन ए कपास, बी केस बाल, ऑप्शन सी लूता रेशम bracket spider silk, option D खूड़। तो सही आंसर होगा ऑप्शन ए कपास। कपास दोस्तों यह प्रोटीन नहीं होता है, यह एक तरह का क्या होता है, रेशा होता है। अगला प्रश्न है नाभिकीय रिएक्टर में न्यूट्रॉन को शोषित करने वाला तत्व है। Option A cadmium, option B जस्ता, option C uranium, option D सीसा। तो सही आंसर होगा ऑप्शन ए कैडमियम। कैडमियम दोस्तों नाभिकीय रिएक्टर में न्यूट्रॉन को क्या करता है, एब्जॉर्ब करता है, शोषित करता है। अगला प्रश्न है थर्मस फ्लास्क में लंबे समय तक तरल गर्म या ठंडा रहता है क्योंकि उष्मा की कोई हानि अथवा प्राप्ति नहीं होती है। ऑप्शन ए संचालन, ऑप्शन बी संवहन एवं विकिरण, ऑप्शन सी एक और दो दोनों, ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। दोस्तों थर्मस जो होता है, ठीक है, जो थर्मस होता है उसमें कोई भी पदार्थ रखिएगा तो उसी ताप पर कुछ देर तक रहता है, एक से दो दिन तक, चौबीस घंटा तक मान के चलिए। अगर ठंडा चीज़ रखे तो ठंडा रहेगा और गर्म चीज़ रखे हैं तो गर्म रहेगा, क्योंकि इसके इसका बनावट ऐसा होता है दोस्तों, ठीक है, इसके बीच में वैक्यूम भी होता है, दो लेयर होता है, स्टील का बना होता है, संचालन रुक जाता है, ठीक है, और संवहन भी रुक जाता है और विकिरण भी रुक जाता है, ठीक है। तो इस कारण थर्मस में कोई भी अगर चीज़ को रखिएगा, कोई भी द्रव को रखिएगा तो ठंडा होगा तो ठंडा रहेगा और गर्म रहेगा तो गर्म रखिएगा तो गर्म रहेगा। अगला क्वेश्चन है प्रकाश ऊर्जा का ऑप्टिकल फाइबर में संचरण निम्नांकित घटना के। अगला प्रश्न है प्रकाश ऊर्जा का ऑप्टिकल फाइबर में संचरण निम्नांकित घटना के अनुप्रयोग द्वारा किया जाता है। ऑप्शन ए पूर्ण आंतरिक परावर्तन, ऑप्शन बी विवर्तन, ऑप्शन सी प्रकीर्णन, ऑप्शन डी अपवर्तन। तो सही आंसर होगा पूर्ण आंतरिक परावर्तन, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। इसी पर आधारित होता है प्रकाश ऊर्जा का ऑप्टिकल फाइबर में संचरण। जितना भी हम लोग देखें वाईफाई का जितना भी तार आता है तो उसमें जो इंटरनेट आ रहा है, ठीक है, इंटरनेट जो आ रहा है वह किस पे आधारित है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण। अगला प्रश्न है एंजाइमों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? एक, वे जैव उत्प्रेरक हैं। दो, वे शरीर में उसी स्थान पर अपना कार्य करते हैं जहां वे उत्पादित होते हैं। नीचे दिए हुए कूट से सही उत्तर चुनिए। कूट ए, कूट है एक, केवल एक, दो, केवल दो, तीन, एक और दो दोनों, चार, नौ तो एक, नौ तो दो। तो सही आंसर होगा ऑप्शन तीन, एक और दो दोनों सही है।
तो जो एंजाइम होते हैं वो जैव उत्प्रेरक भी होते हैं, ठीक है। तो एंजाइम हमारे पेट में, हमारे शरीर में पाया जाता है और ये जैव उत्प्रेरक होता है, इसको बायोलॉजिकल कैटालिस्ट भी बोलते हैं। और यह शरीर में उसी स्थान पर कार्य करता है जहाँ पे ये उत्पादित होते हैं, ठीक है। और हर एक एंजाइम का एक स्पेशल काम होता है, वो दूसरे काम को नहीं करेगा, उसी काम को करेगा। अगला प्रश्न है, माँ का दुग्ध नवजात को लगभग संपूर्ण आहार प्रदान करता है, किंतु इसमें निम्नलिखित का अभाव होता है। ऑप्शन ए लोह, option B calcium, option C magnesium, option D potassium. तो सही आंसर होगा ऑप्शन ए लोह। दोस्तों माँ के दूध में लगभग सभी आहार होता है, सभी विटामिन मिल जाता है, लेकिन लोहा का क्या होता है, कमी होता है, और विटामिन सी का भी कमी होता है, विटामिन सी और लोहा नहीं होता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस पदार्थ में कैल्शियम विद्यमान है? ऑप्शन ए चीनी मिट्टी, option B corundum, option C gypsum, option D talc. तो सही आंसर होगा ऑप्शन सी जिप्सम। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? Option A silver bromide, B silver iodide, C lithium bicarbonate, D दूधिया मैग्नेशिया। और राइट साइड में है कृत्रिम प्रकाश संश्लेषण, कृत्रिम वर्षा, गठिया का उपचार, परती अम्ल। तो कौन सुमेलित नहीं है? तो देखिए दूध, अब दूधिया जो होता है मैग्नेशिया का, मिल्क ऑफ मैग्नेशिया, ये परती अम्ल होता है, पेट में एसिडिटी हो जाता है तो इसका हम लोग इस्तेमाल करते हैं। लिथियम बाइकार्बोनेट सही है, गठिया का उपचार होता है। सिल्वर आयोडाइड क्या होता है, कृत्रिम वर्षा करता है, ये भी सही है। सिल्वर ब्रोमाइड जो है ये कृत्रिम प्रकाश संश्लेषण का कार्य करता है, ठीक है। तो यह क्या हो जाएगा, यह गलत हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक शाकनाशक का उदाहरण है? Option A sodium chlorate, option B potassium permanganate, option C bleaching powder, option D उपरोक्त में से कोई नहीं। सही आंसर होगा ऑप्शन ए सोडियम क्लोरेट। अगला प्रश्न है, एक माइक्रोन बराबर है। ऑप्शन ए एक बटा दस मिलीमीटर, बी ऑप्शन एक बटा सौ मिलीमीटर, ऑप्शन सी एक बटा एक हजार मिलीमीटर, ऑप्शन डी एक बटा दस हजार मिलीमीटर। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी एक बटा एक हजार मिलीमीटर। तो दोस्तों एक माइक्रोन बराबर एक माइक्रोमीटर बराबर होता है दस का पावर माइनस सिक्स मीटर, और मीटर से क्या जाना है मिलीमीटर में, तो क्या करेंगे सौ से गुना करेंगे तो किसमें चल जाएगा सेंटीमीटर, ठीक है। और फिर हम लोग क्या करेंगे दस से मिली सेंटीमीटर में जाना है और एक सेंटीमीटर में दस मिलीमीटर होता है, दस से गुना कर देंगे तो मिलीमीटर में आ जाएगा। तो दस का पावर कितना हो जाएगा माइनस तीन।
अगला क्वेश्चन है, करवाहट के लिए मानव जीभ का संवेदनशील भाग है। ऑप्शन ए नोक टिप, ऑप्शन बी मध्य भाग, ऑप्शन सी पीछे का भाग, ऑप्शन डी किनारा। तो सही आंसर होगा ऑप्शन सी पीछे का भाग। तो आगे वाला भाग पे मीठा लगता है, ठीक है, मध्य भाग में कुछ नहीं होता है, और आगे से टिप से जो थोड़ा सा और आगे जाएगा उस पर क्या होता है, उस पर आपको नमकीन लगेगा, और पीछे वाला भाग पे तीता लगता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन कीटों से प्राप्त नहीं होता है? ऑप्शन ए रेशम, ऑप्शन बी शहद, ऑप्शन सी लाख, ऑप्शन डी मोती। तो सही आंसर होगा ऑप्शन डी मोती। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन समान परिस्थितियों में वृक्ष के पत्तों की सरसराहट का डेसिबल स्तर प्रदर्शित करता है? ऑप्शन ए दस डीबी, ऑप्शन बी बीस डीबी, ऑप्शन सी साठ डीबी, ऑप्शन डी सौ डीबी। सही आंसर होगा ऑप्शन ए दस डीबी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसका वेग अधिकतम होता है? ऑप्शन ए कॉस्मिक किरण, ऑप्शन बी प्रकाश, ऑप्शन सी इलेक्ट्रॉन, ऑप्शन डी पराध्वनि तरंग। तो सही आंसर होगा ऑप्शन बी प्रकाश। अगला प्रश्न है, ध्वनि का वेग अधिकतम होगा? ऑप्शन ए निर्वात में, ऑप्शन बी वायु में, ऑप्शन सी जल में, ऑप्शन डी इस्पात में। तो सही आंसर होगा ऑप्शन डी इस्पात में। ध्वनि का वेग सबसे अधिक किसमें होगा? सॉलिड में होता है, और सॉलिड में भी सबसे अधिक किसका होगा? इस्पात में। दोस्तों इस तरह हम लोग तीस प्रश्नों को यहाँ पे कंप्लीट कर चुके हैं। दोस्तों अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, जिसमें हम आपके लिए टेस्ट नंबर तीन लाएंगे।